दोस्तों, आज से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं एक ऐसा विषय जिसमें एक तरफ तो 600-700 पेजेस की एक मोटी सी बुक पढ़ने के उपरांत आपको जहां केवल 6 से 7 अंक के प्रश्न ही हासिल होते हैं, वहीं उसी के बरक्स दूसरी तरफ उसी मोटी बुक के 3 से 4 पेजेस पढ़ लेने भर से ही आपको 2 से 3 प्रश्न मिल सकते हैं। याद रखिए, जब भी किसी विषय को कम समय में तैयार करने की चुनौती हो, उस समय यह जरूरी हो जाता है कि हम लोग उस विषय के विभिन्न अध्यायों की महत्ता को बखूबी समझते हुए उसका एक विश्लेषण तैयार करें और स्मार्ट स्ट्रेटजी के आधार पर अपनी तैयारी को धार दें। कुछ यही स्थिति है इस समय RO/ARO के प्रारंभिक परीक्षा को लेकर के, और इसी मकसद से हम लोगों ने तैयार किया है अपना यह 50 हार्ड डे चैलेंज प्रोग्राम, जहां पर प्रत्येक विषय की स्मार्ट स्ट्रेटजी प्रिपेयर करके 50 दिनों में आपके समस्त विषयों को इस प्रकार से तैयार कराने की कोशिश होती है कि सभी जरूरी चीजें उसमें कवर हो जाएं, ना केवल कवर हो जाए बल्कि उसका 3 बार रिवीजन भी हो जाए, और उसके साथ साथ जितनी भी गैर जरूरी चीजें जो हम लोग पूरे साल भर पढ़ते हैं उनको स्किप करके अपनी तैयारी को केवल प्रारंभिक परीक्षा के ओरिएंटेशन से ही किया जाए। अपने इसी 50 हार्ड डे चैलेंज के 7वें दिन की स्ट्रेटजी यानी 26 दिसंबर को आप लोगों को क्या पढ़ना है, क्या आपका स्टडी प्लान होने वाला है, क्या टाइम टेबल होने वाला है, उसको हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि छठवें दिन तक यानी आज तक हम लोगों ने जिन जिन विषयों को कंप्लीट कर लिया है उसमें इंडियन ज्योग्राफी हमारी पूरी तरह से कंप्लीट हो गई है, हिंदी में विलोम शब्द हमारे पूरी तरह से कंप्लीट हो गए हैं। उसके साथ साथ हम लोगों ने फैक्ट शीट के माध्यम से कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को भी देख लिया है, और उसके उपरांत हम लोगों ने मिडिवल हिस्ट्री को न केवल लूसेंट से बल्कि घटना चक्र से भी उसको तैयार कर लिया है। अब बारी है हमारे अगले कोर सब्जेक्ट को कवर करने की। आप लोगों को पता ही है कि एक जो आपका स्लॉट कोर सब्जेक्ट के लिए डिसाइड है, जहां पर बेसिकली 3 स्लॉट्स में इसकी तैयारी होती है और दिन के लगभग 7 घंटे आपसे देने की अपेक्षा की जाती है। इन 7 घंटों में अब जो विषय ज्योग्राफी के उपरांत हम लोग शुरू करने जा रहे हैं वह विषय है इंडियन पॉलिटी। इंडियन पॉलिटी यानी भारतीय संविधान और राज व्यवस्था। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कि इंडियन पॉलिटी संबंधित कौन सी ऐसी पुस्तक है जिसको आपको अध्ययन करना आवश्यक हो जाता है या उसके आधार पर आप लोग पढ़ते हैं। तो इस पर मैं आपको एक बात सचेत कर देना चाहता हूं फिर से कि ये अंतिम 50 दिन में आप कोशिश कीजिए कि आप कोई भी ऐसी नई बुक ना उठाएं जिसको कि रिवाइज कर पाना मुश्किल हो। इसलिए जो भी बुक, जो भी नोट्स आपने पहले पढ़ रखे हैं उन्हीं को ही रिवीजन का आधार बनाइए। यहां पर जो बहुत चर्चित बुक पुस्तकें हैं पॉलिटी को लेकर, उनमें सबसे पहले ये लक्ष्मीकांत की बुक आती है, उसके बाद हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर परीक्षावाणी की एक बुक आती है जो कि काफी चर्चित है, और इसके साथ साथ दृष्टि आईएएस की क्विक बुक आती है, वह भी काफी अच्छी है। इसमें से जो भी पुस्तकें आपने पढ़ी हो या इसके अलावा जो भी पुस्तकें पढ़ी हो, ये सभी पुस्तकें अपने आप में प्रामाणिक हैं और आपके रिवीजन के लिए आपको इन्हीं बुक्स को ही कंसीडर करना चाहिए। लेकिन यदि अभी तक आपने कोई इनमें से बुक नहीं ली हो और आपको लेने का मन ही हो तो आप दृष्टि आईएएस की क्विक बुक ले सकते हैं, क्योंकि ये संक्षिप्त और सारगर्भित है, कम समय में आपकी तैयारी मजबूत कर देगी और इसके बाहर से प्रश्न जाना लगभग नामुमकिन सा ही रहता है। अब हम लोग बात करते हैं कि इन बुक्स के अलावा अगर आ, कौन से ऐसे अध्याय हैं जिनको हमें इस अपने डे सेवन यानी 26 तारीख को कवर करना है। तो इसमें देखिए, इसका जो सबसे पहला चैप्टर होता है पॉलिटी से, वैसे तो मैं पहले ही ये बता भी चुका हूं, एक बार पुनः आपको याद दिला दूं कि यहां से लगभग जो एवरेज बनता है वो सेवन टू एट क्वेश्चंस का बनता है, सात से आठ प्रश्न का बनता है। इसके विभिन्न अध्यायों का कितना वेटेज बनता है इसको भी हम लोग समझते हुए चलेंगे जैसे जैसे हम लोग डेली अपने प्लान को डिस्कस करेंगे। आज देखते हैं, आज इसका जो सबसे पहला चैप्टर रहता है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड यानी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। यह चैप्टर हम लोग यहां से शुरुआत नहीं करेंगे। उसका कारण यह है कि एक तो यह अपने आप में बोरिंग चैप्टर है और साथ ही साथ काफी बड़ा है, और जब हम लोग नए विषय की शुरुआत करते हैं तो मेरा यह मानना है कि आपको बहुत ज्यादा एनर्जेटिक रहना चाहिए और इस मकसद से पहले ही दिन पे हम लोग तीन से चार चैप्टर्स को कवर करने की कोशिश करेंगे, जिससे हमारे अंदर एक सकारात्मक ऊर्जा संचारित रहे। और इस वजह से यहां पर हम लोग जो सबसे पहला चैप्टर आज करेंगे वो है संविधान सभा का गठन। संविधान सभा का गठन या फिर इसको हम लोग कह सकते हैं संविधान निर्माण की प्रक्रिया, संविधान निर्माण की प्रक्रिया और उसकी विशेषताएं। संविधान निर्माण की प्रक्रिया और उसकी विशेषताएं, ये वैसे तो सभी प्रकार की बुक्स में इसी नाम से उपलब्ध है, लेकिन आप जब परीक्षावाणी को पढ़ेंगे तो वहां पर यह ऐतिहासिक पृष्ठभूमि नाम का जो पहला चैप्टर है उसी में अंतिम में इसको दिया हुआ है संविधान निर्माण। इसमें बेसिकली आपको कई सारे ऐसे फैक्ट्स होते हैं जो कि इस परीक्षा में पूछे जाते हैं, बल्कि पॉलिटी में कहें तो एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण चैप्टर में ये आ जाता है, क्योंकि यहां से जो पूछे जाने वाले प्रश्नों की संख्या होती है वो अपने आप में काफी ज्यादा है। एटलीस्ट यहां पर at least one to two question हर बार आता है इस एक चैप्टर से ही। निश्चित है कि हर बार एक से दो क्वेश्चन आएगा। 2016 की यदि बात करें तो 2016 में यहां से चार प्रश्न पूछे गए हैं और इन चार प्रश्नों में भी सबसे ज्यादा जो वेटेज था वो बेसिकली आपका जो भाग होते हैं, अनुच्छेद होते हैं और अनुसूचियां होती हैं। इन्हीं से ये चार प्रश्न पूछे गए थे। यानी इस पूरे चैप्टर का जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण हिस्सा है वो है भाग, अनुच्छेद और अनुसूची। यहां पर आपको जो चीजें पढ़नी है उसमें आपको भाग पढ़ लेना है, अनुच्छेद पढ़ लेना है, अनु सॉरी भाग पढ़ना है, अनुसूची पढ़ना है। अनुच्छेद को अभी ना भी पढ़ेंगे तो चलेगा, क्योंकि अनुच्छेद वाला जो विषय है वो हम लोग आगे पढ़ेंगे तो उस समय वो सारे अनुच्छेद आते ही रहेंगे और तब उसको हम लोग डिटेल में समझ पाएंगे, बजाय कि उसको अभी ही रटने के। तो यहां पर हम लोग भाग और अनुसूची वाला ये पोर्शन आपको कवर करना है। उसके अलावा संविधान निर्माण से संबंधित कई सारे ऐसे फैक्ट्स होते हैं जिनको पढ़ना जरूरी हो जाता है। खासतौर पे जैसे संविधान सभा के गठन की जो पर्याप्त कई सारी ऐसी तिथियां रहती हैं, जैसे पहला संविधान सभा की बैठक कब हुई, कौन उसके अध्यक्ष थे, किसको अस्थायी अध्यक्ष चुना गया, ये सभी फैक्ट्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ये सभी प्रकार की पुस्तकों में उपलब्ध हैं। कैबिनेट मिशन इंपॉर्टेंट हो जाता है। कैबिनेट मिशन के बाद अंतरिम मंत्रिमंडल और वहां पर खास तौर पे आप देखेंगे एक समितियां होती हैं। समितियां जो संविधान को बनाने के लिए बनाई गई थी वो समितियां और साथ ही साथ संविधान के विभिन्न स्रोत, यानी संविधान का कौन सा हिस्सा किस देश के संविधान से लिया गया है, वह यहाँ पर समझना जरूरी हो जाता है। इसमें से कई सारे आपको ऐसे बॉक्स वाले मैटर्स मिलेंगे जो कि अपने आप में फैक्चुअल इंफॉर्मेशन को मजबूत करते हैं। उनको आपको, जैसा कि मैंने पहले ही बताया है कि आपको पढ़ना है और साथ ही उसको अपने मोबाइल में कैद कर लेना है, ताकि मोबाइल में वो आपके पास हमेशा रहे और वहां से आप उसे समय समय पर रिवाइज करते रहें। इसके बाद जो चैप्टर हम लोगों को पढ़ना है, अब देखिए इसको पढ़ना किस बुक से है, तो संविधान निर्माण एवं विशेषताएं वाला चैप्टर आपको इन्हीं स्टैंडर्ड बुक से पढ़ना है जिनकी अभी मैंने चर्चा की थी। यानी आपके पास जो भी बुक आपने पहले पढ़ रखी है उसी से आपको रिवाइज करना है। यदि बात करें घटना चक्र की, तो पॉलिटी के लिए घटना चक्र महत्वपूर्ण हो जाती है, किंतु हमें यह भी ध्यान रखना है कि अभी ये घटना चक्र भी यदि आप इसके साथ में करेंगे तो वह आपसे कंप्लीट नहीं हो पाएगा जो भी डेली के टारगेट्स है। इसलिए घटना चक्र को हम लोग कुछ समय बाद करेंगे ताकि इसका एक सेकंड रिवीजन भी घटना चक्र के माध्यम से हो सके। अभी हम लोग केवल इसको स्टैंडर्ड बुक से करेंगे। संविधान निर्माण एवं विशेषताएं वाला चैप्टर करने के साथ साथ 26 तारीख को ही हमें दूसरा एक चैप्टर लेना है प्रस्तावना का, प्रस्तावना अथवा उद्देशिका। छोटा सा चैप्टर है, यहां पर आपको ध्यान यह रखना है कि प्रस्तावना जो है उसको आपको कंठस्थ भी कर लेने की कोशिश करनी है, क्योंकि काफी सारे प्रश्न इसी आधार पर पूछे जाते हैं जो यदि आप प्रस्तावना याद कर लेंगे तो आप उसका उत्तर देने में सहज हो पाएंगे। उसके साथ ही प्रस्तावना संबंधित संशोधन भी एक महत्वपूर्ण पहलू हो जाता है जिस पर प्रश्न बनते हैं। उसके बाद जो तीसरा चैप्टर हमें कंप्लीट करना है इसी बुक से, वो है संघ राज्य क्षेत्र।
देखिएगा, संघ राज्य क्षेत्र मतलब जो आपका शुरुआती अनुच्छेद है उनको यहाँ पर हमें कवर करना है। और संघ राज्य क्षेत्र के ही भीतर आपकी राज्य पुनर्गठन के लिए जो विभिन्न प्रकार की समितियाँ थी जो गठित की गई थी कि, कि क्यों हमें भाषाई आधार पर गठन करना चाहिए राज्यों का कि नहीं करना चाहिए, उसको पढ़ने की जरूरत है। और उसके साथ साथ जो विभिन्न राज्यों के गठन का, पुनर्गठन का जो क्रम है और क्रम के से ज्यादा जरूरी है कि वो किस वर्ष गठित हुए थे, उसका अध्ययन कर लेना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर वो पूरी टेबल से भी प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं, इसलिए वो टेबल भी आपको याद भी कर लेनी है और साथ ही उसको अपने पास एक अलग जगह पर सुरक्षित भी कर लेना है। इसके बाद जो चौथा हमारा चैप्टर आज हमके पढ़ना है वो है नागरिकता। परंतु ध्यान देने वाली बात यह है कि ये नागरिकता वाला जो चैप्टर है इसे आप लोग इसी स्टैंडर्ड बुक से नहीं करेंगे, बल्कि कोई भी बुक से नहीं करेंगे। उसका कारण यह है कि ये अपने आप में एक तो लेंदी चैप्टर है, यानी बहुत बड़ा चैप्टर है, उसके साथ साथ यहाँ पर जो ये टफ भी है, काफी काफी कठिन भी है, और साथ ही साथ यहाँ पर जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो स्कोरिंग भी नहीं है, यानी ये चैप्टर से बहुत ज्यादा प्रश्न यूपीपीसीएस की परीक्षा में नहीं पूछे जाते हैं। ऑब्वियसली जब टफ है, लेंदी है, तो यहाँ पर यूपीएससी में ये पूछे जाते हैं इससे प्रश्न, परंतु यूपीपीएससी में बहुत ज्यादा प्रश्न पूछने की परंपरा नहीं है। और इतने बड़े चैप्टर को, कठिन चैप्टर्स को अभी हम लोग इग्नोर भी कर सकते हैं, इसलिए इसे आप लोग पढ़ेंगे केवल और केवल घटना चक्र से और लूसेंट से। घटना चक्र बोले तो आपका जो घटना चक्र में आपका पूर्वावलोकन वाली सीरीज होती है, उससे आपको इसे पढ़ने की आवश्यकता है। उसके बाद यदि हम लोग देखेंगे तो ये आपका इंडियन पॉलिटी में जो आपने पढ़ा संविधान निर्माण एवं विशेषताएँ, उसके बाद दूसरा चैप्टर प्रस्तावना, तीसरा चैप्टर संघ राज्य क्षेत्र और चौथा चैप्टर है नागरिकता, जिसमें से तीन को आपको पढ़ना है किससे, तो ये तीन आपको पढ़ना है अपनी स्टैंडर्ड बुक से। स्टैंडर्ड बुक से पढ़ने के बाद में इसको आपको जीएस पॉइंटर नाम की जो बुक आती है, जो घटना चक्र की ही होती है, जिसमें आपके पूर्वावलोकन के सभी प्रश्न एक एक लाइन में दिए रहते हैं, उसको यदि आप कर लेंगे तो ये जीएस पॉइंटर से आपका ये घटना चक्र करने के समान ही उपयोगी हो जाता है। क्योंकि यहाँ पर हमें कॉन्सेप्ट्स जो है वो हम अपनी स्टैंडर्ड बुक से पढ़ लेंगे, इसलिए हमें घटना चक्र पूर्वावलोकन की स्पेशल सीरीज नहीं भी करने की जरूरत है, हम केवल जीएस पॉइंटर से ही अपना काम चला सकते हैं इन तीन चैप्टर्स के लिए। किंतु चौथे चैप्टर में, नागरिकता वाले चैप्टर में हमें लूसेंट पढ़नी है और साथ में घटना चक्र की पूर्वावलोकन भी पढ़नी है।
ये हो गया हमारा जो कोर सब्जेक्ट हम लोग करेंगे आ, कल की डेट में, वो हो गया। उसके बाद बात करें फैक्ट शीट की। यहां पर जो फैक्ट शीट आपको प्रोवाइड कराई जाएगी वो दरअसल आज दो पेज की ना होकर के दो से ज्यादा पेजेस की हो सकती है, क्योंकि यहां पर हम लोग पॉलिटी से ही जुड़ी कुछ चीजें प्रोवाइड करेंगे जिसमें आपको भाग और अनुसूची इसको बहुत अच्छे से तैयार फॉर्म में आपको दिया जाएगा, जिससे अपने आप में काफी सारे प्रश्न फंसने की उम्मीद होगी। यानी यहां से निश्चित तौर पर आज की जो फैक्ट शीट है वहां से निश्चित है कि प्रश्न आएगा ही आएगा, ऐसा हर वर्ष देखा जाता है। तो इसलिए भाग और अनुसूची वाला हम लोग फैक्ट शीट देखेंगे। उसके साथ साथ जो आपको लूसेंट में पढ़ना है, लूसेंट जो हम लोग रोज पढ़ रहे थे, लूसेंट वाला जो हमारा दो घंटे का स्लॉट है, जिनको नहीं समझ में आ रहे स्लॉट्स और 50 डेज चैलेंज क्या है, वो इसी प्लेलिस्ट में हमारे चैनल पर उपलब्ध प्लेलिस्ट में जा करके समझ सकते हैं, टाइम टेबल वाले वीडियो को देख सकते हैं। यहां पर लूसेंट में हमें जो चीजें करनी है वो है जहांगीर शाहजहां, जहांगीर शाहजहां और औरंगजेब, ये तीन चीजें हमें करनी है। आपको इसका शेड्यूल भी रात में दे दिया जाएगा 12 बजे तक। और उसके बाद ये लूसेंट में हो गया। और घटना चक्र पूर्वावलोकन में जो हम लोग कर रहे थे मिडिवल हिस्ट्री में, उसमें आपका आ जाएगा मुगल कालीन प्रशासन। मुगल काल का जो भी प्रशासन है वो पढ़ना है। प्रशासन, प्रशासन के अंतर्गत ही आ जाएगा संगीत, साहित्य इत्यादि चीजें जो भी हैं वो यहां पर आपको करनी है। आज आ, कल के अपने दिन में घटना चक्र से बहुत ज्यादा नहीं है ये, इसको आप आसानी से कवर कर सकते हैं। इसके बाद बात करें हिंदी की, तो हिंदी में आपका चूंकि विलोम शब्द कंप्लीट हो चुका था, इसलिए अब आपको हिंदी में कवर करना है एक नया चैप्टर, वो है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आपको पढ़ना है। और अगर आप इस पुस्तक से उसको कवर कर रहे हैं आदित्य प्रकाशन से, तो इस पुस्तक के पेज नंबर उनतालीस चालीस, इसका जो लेटेस्ट एडिशन है उसमें पेज नंबर उनतालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तिरालीस, पांच पेजेस इसको कवर करने हैं। चूंकि इसमें पढ़ने में बहुत ज्यादा समय नहीं लगता और काफी सारे ऐसे होते हैं जो आपको पहले से आते भी होंगे, इस वजह से आप इसको पांच पांच पेजेस के हिसाब से करते हुए चलिए। इतना आपको हिंदी वाले स्लॉट में कवर करना है। ये रहा आपका आज का टारगेट। इसके साथ ही अगर मैं बता दूं कि एक महत्वपूर्ण सूचना यह है, वैसे तो आप लोगों को पता ही होगा कि जो आपके फ्री टेस्ट सीरीज शुरू की गई है उसमें यहां पर दिए जाने वाले 30 प्रश्नों को बढ़ा करके 100-100 प्रश्न कर दिया गया है। हिंदी में भी 100 प्रश्न और जीएस में भी 100 प्रश्न। उसके साथ ही एक महत्वपूर्ण सूचना यह है कि जो आपको डेली ये वीडियोस प्रोवाइड किए जाते हैं, यानी जो भी आपका डेली टारगेट है।
यह जरूरी नहीं है कि हम लोग डेली टारगेट का ये वीडियो रोज लेकर आए। काफी सारे बच्चों का कल परसों तक मैसेज आया कि आज वीडियो क्यों नहीं आया। उसके संबंध में मैं आपको बता दूं कि रोज यह जरूरी नहीं है कि हम लोग वीडियो लेकर आए। जिस दिन हमारे पास बताने के लिए कुछ जेन्युइन चीजें होंगी केवल उसी दिन हम लोग वीडियो लेकर आएंगे, जब आपको कुछ चीजें स्ट्रेटजी संबंधित बतानी होगी। जबरदस्ती वीडियो ला करके अपना व्यू और वॉच टाइम तो हम लोग बढ़ा सकते हैं, परंतु इससे छात्रों का काफी हद तक नुकसान होता है और इस मकसद से हम लोग नहीं चाहते कि आप लोगों को नुकसान हो। हम लोग केवल इतना चाहते हैं कि ये जो 50 हार्ड डे चैलेंज आप लोग फॉलो कर रहे हैं उसका आप लोग ज्यादा से ज्यादा उपयोग कर सके, क्योंकि यहाँ पर जो स्ट्रेटजीज हम लोग तैयार करते हैं उसमें हम लोगों की भी काफी सारी मेहनत लगती है और उस मेहनत को वास्तव में वह फलू, फलीभूत तभी होगी जब आपका परिणाम इस परीक्षा में दिखाई पड़ेगा। वह हमारे लिए ज्यादा बड़ी खुशी होगी, ना कि ये छोटे मोटे वॉच टाइम देखना। तो इसलिए इस यह वीडियो हम लोगों का रोज नहीं भी आ सकता है, परंतु आपको जो भी प्लान्स दिए जा रहे हैं स्टडी प्लान्स, वो आपको रात में जरूर वहां पर दिख जाएंगे हमारे ऐप पर। ऐप में कहां पर ये दिख जाते हैं इसके लिए हमारा कल का वीडियो देख सकते हैं आप। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।